हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री एनसीईआरटी चैप्टर फोर में शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायुकाल का व्यंजक। इसके पहले मैंने शून्य कोटि की अभिक्रिया का व्यंजक कराया था, शायद आप लोगों को पता होगा और आप लोग देखे होंगे, नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर आप, आप लोग देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको शून्य कोटि की अभिक्रिया समझना है। शून्य कोटि की अभिक्रिया किसे कहते हैं? एक ऐसी अभिक्रिया जो कि अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करती। किसी भी अभिक्रिया का वेग जब अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती तो उसे शून्य कोटि की अभिक्रिया कहते हैं। क्लियर? चीजें समझें। कोई भी अभिक्रिया है आपके पास और जब वो अभिक्रिया अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करती, मतलब अभिकारकों का जो सांद्रण का घात है वो जीरो है, तो वो कहलाता है क्या? शून्य कोटि का अभिक्रिया। अब इसके लिए अर्धायुकाल की अभिक्रिया किसे कहेंगे? जैसे कोई अभिक्रिया संपन्न हो रहा है तो जब तक वो आधा हो जाए, कहने का मतलब कोई भी अभिक्रिया आधा पूर्ण होने में जितना उसमें समय लगता है उसे कहते हैं अर्ध आयु काल। काल मतलब होता है समय, तो कोई भी अभिक्रिया आधा पूर्ण होने में जितना समय लेता है उसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं? तो अर्धायु काल कहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा, किसी अभिक्रिया का वह अर्ध, किसी अभिक्रिया का वह अर्ध आयु काल वह समय होता है जिसे आधी अभिक्रिया पूर्ण हो जाती है। कुल मिलाकर आप अपने से लिखें परिभाषा, किसी अभिक्रिया के अर्ध पूर्ण होने में लगा समय अर्धायुकाल कहलाता है। जैसे एक अभिक्रिया संपन्न हो रही है उसे 10 मिनट का समय लगता है, हालांकि इतना ज़्यादा समय नहीं लगता, जैसे मान लीजिए 5 मिनट का लगता है या कि 2 मिनट का लगता है। तब यदि आधा पूर्ण होने में तो यदि 10 मिनट का लगता है तो उसे 5 मिनट में लगेगा। यदि 2 मिनट में पूरी अभिक्रिया संपन्न हो रही है तब उसे अर्ध आयु काल उसका होगा 1 मिनट, ठीक है ना। तो अर्ध आयु काल क्या कहलाता है कि किसी अभिक्रिया को आधा पूर्ण होने में जो समय लगता है उसे कहते हैं अर्ध आयु काल। इतना क्लियर हो गया कि अर्ध आयु काल किसे कहते हैं? किसी अभिक्रिया को आधा पूर्ण होने में, आधा अभिक्रिया होने में जितना समय लगता है उसे अर्ध आयु काल कहते हैं। आगे लिखना है आपको कि शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए समाकलित दर समीकरण को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है। तो मैंने जब कराया था शून्य कोटि की तो के बराबर लिखा था एक्स अपान टी। अब यहां पर टी क्या है? टाइम है, समय है। के क्या है? दर स्थिरांक है। और एक्स क्या है? एक्स जो है आपका उत्पाद बनने वाला पदार्थ है। जैसे मान के चलते हैं स्मॉल ए आपके पास अभिकारक है और वो किस में बदल रहा है? उत्पाद में बदल रहा है। तो एक्स क्या है? उत्पाद बदल रहा है, ठीक है ना। तो एक्स की मात्रा क्या है आपके पास? उत्पाद है। अब यहां पर थोड़ा सा मैं अलग से समझाना चाहता हूं आपको कि जैसे आपके पास ये अभिकारक है, ठीक है, थोड़ा सा अलग से समझिएगा, और ये बन रहा उत्पाद में। अब ये अभिकारक आपके पास कितना है? एक्स है, सॉरी ए है मान के चलते हैं, और उत्पाद बन रहा है एक्स।
मतलब ए में से कुछ पदार्थ किसमें बदल चुका है? उत्पाद में बदल चुका है। तब जो अभिकारक है वो कितना शेष बचेगा? शेष कितना बचेगा? तो शेष बचेगा ए में से एक्स को क्या कर देंगे? घटा देंगे। मतलब ए आपके पास अभिकारक है जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है, लेकिन इसका जो मात्रा है वो उत्पाद में बदल रहा है। तो जब ए में से कुछ मात्रा एक्स मात्रा उत्पाद में बदल जा चुका है, तब जो शेष भाग है ए माइनस एक्स बचा। समझ रहे हैं ना ये चीजें। अब आपने पढ़ा कि शून्य कोटि की अभिक्रिया क्या है, जिसमें अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करता, मतलब इसका पावर कितना होता है? zero हो जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर जब घात zero है तो इसका अर्थ निकलता है कि अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता, तो ये आपका शून्य कोटि की अभिक्रिया है। लेकिन जो अभिकारक ये है वो एक्स में तो बदल रहा है। अब मैं यदि आपसे कह दूं कि आधे पूर्ण समय में, मतलब यदि टी जो है वो टी हाफ कहलाए आधे पूर्ण समय में, मतलब कोई भी अभिक्रिया पूर्ण होता है तो उसके आधे समय में, आधे समय में कितना अभिक्रिया पूर्ण होगा? तो आधा अभिक्रिया पूर्ण होगा। कुल मिलाकर के ए जो अभिकारक है वो उत्पाद में बदल रहा है, ए जो अभिकारक है आधे समय में, आधे समय में कितना बदलेगा? तो ए बाई टू बदलेगा, मतलब आधा पदार्थ किसमें बदल जाएगा? उत्पाद में। तो यदि मैं कह दूं एक्स का मान होगा ए बाई टू, किसके लिए? अर्ध आयुकाल के लिए, आधे समय के लिए। मतलब जो आपका अभिकारक है उसका प्रारंभिक सांद्रण कितना है? ए है। तो यहाँ पर हम माना मान के चलते हैं कि माना अभिकारक का प्रारंभिक सांद्रण, माना अभिकारक का प्रारंभिक सांद्रण, प्रारंभिक सांद्रण कितना है? प्रारंभिक सांद्रण कितना है? ए है, प्रारंभिक सांद्रण ए है तथा कितना है? ए है स्टूडेंट, यहाँ पर ए लिख लीजिएगा, ए है तथा, ठीक है, तथा उत्पाद का सांद्रण कितना है? उत्पाद का सांद्रण कितना? एक्स मान के चलता हूं, एक्स है, ठीक है। तो किसके लिए निकालना है हमको? अर्ध आयु काल के लिए निकालना है, अर्ध आयु काल के लिए, मतलब आधे समय के लिए हम निकाल रहे हैं। देखिएगा थोड़ा सा अर्ध आयु काल के लिए कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा आपके पास टी का जो मान है वो टी हाफ होगा, मतलब आधा कर देते हैं टी हाफ, क्लियर। और जो आपका एक्स का जो मान है वो ए बाई टू हो जाएगा। ए बाई टू क्यों? क्योंकि ए आपका प्रारंभिक सांद्रण था और आधे समय में इसका जो सांद्रण है वो हाफ हो जाता है, क्लियर। अब इसके आगे अपन को करना क्या है कि जो इसकी वैल्यू है उसको अपन के वाले इक्वेशन पे रख देते हैं यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा ध्यान दीजिएगा, तो के इक्वल हो जाएगा एक्स का मान कितना हो जाएगा ए बाई टू और टी कितना हो जाएगा हाफ हो जाएगा, टी की जगह टी हाफ हो जाएगा। इसको यदि पक्षांतर कर दिया जाए तो T half equal A half कितना हो जाएगा और आपका के हो जाएगा, ठीक है। ये टी हाफ यानी अर्ध आयुकाल, समय आधा है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। दो को नीचे ले आओ तो टी एक बटे दो मतलब ए बटे दो के हो गया। अब दो दो के को हम क्या कर लें, एक कांस्टेंट मान लें, तब आपके पास ये मिल जाएगा टी हाफ प्रोपोर्शनल ए, मतलब जो अर्ध आयुकाल का जो समय है, मतलब अर्ध आयुकाल है, अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण के समानुपाती होता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, इससे स्पष्ट होता है कि, इससे स्पष्ट होता है कि, इससे स्पष्ट होता है कि जो अभिकारक है, है ना, जो अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल है वो अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण के समानुपाती होता है। तो अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल, अभिक्रिया का अर्ध आयु काल किसके समानुपाती होता है? तो अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण के समानुपाती होता है। अभिकारक के, अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण के, प्रारंभिक सांद्रण के समानुपाती होता है। ये आपका हो गया कंप्लीट। तो प्रथम कोटि के, सॉरी, शून्य कोटि का जो अर्धायु काल का व्यंजक है, इतना ही आपको लगाना है। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, वीडियो को पुश कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें और आप कंप्लीट कर सकते हैं। कंप्लीट ये आपका यहाँ तक है। तो इस प्रकार से ये आज का छोटा सा वीडियो यदि अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। हम इसी प्रकार के नए वीडियो लाते रहेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।